बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to my channel. आज हम स्टार्ट करेंगे मैथमेटिकल मेथड का chapter 2, जो कि हमारे पास है group. group को समझने से पहले हम एक आसान एग्जांपल लेते हैं, फिर उसके बाद group को हम डिफाइन कर लेते हैं। एग्जांपल हमारे पास है इंटीजर्स का, जो कि हमारे हमें पता है कि इंटीजर जो है 0 1 2 3 सो ऑन, इसके साथ साथ माइनस वन, माइनस टू और माइनस थ्री भी इंटीजर्स में होते हैं। अब हम क्या करते हैं, हम इसमें कुछ प्रॉपर्टीज़ जो है वो चेक कर लेते हैं। पहले जो है closure लॉ हम चेक कर लेते हैं इसमें कि क्या इसमें closure लॉ वैलिड है या नहीं है। हम इसके अच्छा जम हम जो है इसको प्लस के लिहाज से चेक कर रहे हैं। किस चीज़ के लिहाज से चेक कर रहे हैं? प्लस के लिहाज से। इसके दो एलिमेंट्स हम उठाएंगे, 2 और 3, जो कि z के एलिमेंट्स हैं। दोनों को हम ऐड कर देंगे तो 5 रिजल्ट आ जाएगा। 5 भी जो है वो z से बिलोंग कर रहा है। इसी तरह आप 1 माइनस वन को उठा दें, 2 व माइनस फाइव को उठा दें, यानी इसके सारे नंबर आप आपस में ऐड कर दें, आपके पास रिजल्ट z में से ही आएगा। आ, उसके बाद हम इस पे associative लॉ जो है वो चेक कर लेते हैं। उसमें फिर हम क्या करेंगे, तीन नंबर्स उठाएंगे, 2 3 7, जो कि z में से बिलोंग कर रहे हैं। 2 plus three plus seven is equal to 2 plus three plus seven के, यानी इसमें आपने जस्ट ब्रैकेट आर्डर आपने वही रखना है, 2 3 7 2 3 7, जस्ट आपने ब्रैकेट चेंज करना है। तो इसको अगर हम देख लें, ये आ जाएगा 2 3 प्लस सेवन इज 10, ये आ जाएगा 5 प्लस सेवन, टू प्लस टेन, ये हमारे पास 12 आ जाएगा और ये भी 12 आ जाएगा। तो इसमें associative लॉ भी होल्ड कर रही है। इसी तरह आप और नंबर्स पे भी चेक कर दें, आपके पास ये दोनों साइड जो है वो इक्वल आ जाएंगे, यानी associative लॉ यहाँ पे होल्ड कर रही है। उसके बाद हम आइडेंटिटी एलिमेंट की तरफ आते हैं। अगर हम सेट को देख लें, सेट में हमारे पास ज़ीरो मौजूद है। ज़ीरो जो है वो एडिशन के लिहाज से, ये हमें पता है कि ज़ीरो एडिशन के लिहाज से हमें हमारे पास आइडेंटिटी एलिमेंट है, तो ज़ीरो इस सेट में मौजूद है for all z such that zero को अगर हम 2 में ऐड कर दें या 2 को 0 में ऐड कर दें, हमारे पास रिजल्ट अगेन 2 ही आएगा। इसी तरह आप 3 पे भी चेक कर सकते हैं, three three plus zero the result is again 3। और नंबर्स पे आप चेक कर दें, आपके पास जो है रिजल्ट वही नंबर आएगा। जैसे 2 पे हमने चेक किया, रिजल्ट हमारे पास क्या आया, 2 आया। उसके बाद है इनवर्स एलिमेंट।
इनवर्स एलिमेंट, इनवर्स एलिमेंट अगर आप, आपको नज़र आ रहा है साफ साफ कि वन का इनवर्स एलिमेंट एडिशन के लिहाज से माइनस वन है जो कि इस सेट में है, टू का माइनस टू है जो कि इस सेट में है, थ्री का माइनस थ्री है जो कि इस सेट में है। तो इनवर्स एलिमेंट हर एलिमेंट का हमारे पास एग्जिस्ट है इस सेट में, यानी टू का जो है हमारे पास माइनस टू है जो कि इस सेट में है, थ्री का माइनस थ्री है, फोर का माइनस फोर है प्लस टू जो कि हमारे पास क्या आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है। यानी हर एलिमेंट का आप जो है थ्री का देख ले, फोर का देख ले, फाइव का देख ले, सब का जो है इनवर्स एलिमेंट हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। उसके बाद कम्यूटेटिव लॉ भी अगर हम इस पे चेक कर ले ताकि ये हमारे पास और भी क्लियर हो जाए। कम्यूटेटिव लॉ में फिर क्या है, दो एलिमेंट्स आप उठाएं टू और थ्री, इनको आप चेक कर दें, टू प्लस थ्री हमारे पास फाइव आएगा, थ्री प्लस टू भी फाइव आएगा। तो कम्यूटेटिव लॉ भी इसमें होल्ड कर रही है, वैलिड है। तो ये एक सेट है, एडिशन के लिहाज से हमने देखा इसने closure लॉ को भी सेटिस्फाइड किया, associative लॉ को भी सेटिस्फाइड किया, आइडेंटिटी एलिमेंट भी इसमें है, इनवर्स एलिमेंट भी, हर एलिमेंट का हमारे पास मौजूद है और कम्यूटेटिव लॉ भी ये सेटिस्फाइड कर रहा है। तो हम क्या कहेंगे, जेड हमारे पास एक नॉन एम्प्टी सेट है और प्लस जो है वो हमारे पास बाइनरी operation है जेड में। प्लस जो है बाइनरी operation का फिर क्या मकसद है, बाइनरी operation का मक-, मकसद ये है कि ये इसमें डिफाइन है। आ, उसका मकसद ये है कि आप इसके दो एलिमेंट्स उठाएं, फिर उस पर ये operation आप अप्लाई कर दें, अगर जवाब इसी सेट में से आ जाए तो इस पे, तो ये इस पे, आ, इसका बाइनरी operation है इस सेट का। मसलन आप जो है सेवन नाइन उठाएं इस, इस, इस सेट के, आप इन दोनों पे ये प्लस का, आ, ऑपरेटर जो है अप्लाई कर दें तो ये आ जाएगा सेवन प्लस नाइन जो कि हमारे पास सिक्सटीन है, ये भी बिलोंग कर रहा है तो, अ, जेड में से। तो इसका मतलब ये है कि प्लस जो है इसमें बाइनरी operation. अच्छा, मल्टीप्लिकेशन जो है वो इस सेट में इनवर्स और, अ, इनवर्स एलिमेंट इसका नहीं है, तो इसलिए हम लोग मल्टीप्लिकेशन की तरफ नहीं गए। closure लॉ का मकसद फिर ये है कि आप इसके दो एलिमेंट उठाएं, जो आपको बाइनरी operation दिया हुआ है उस पर, अ, अ, दरमियान में आप वो अप्लाई कर दें इन दोनों पर। अगर जवाब इस सेट में से आ जाए तो इसका मकसद क्या है कि, अ, इसमें closure लॉ वैलिड है, ये closure लॉ जो है यहाँ पे सेटिस्फाइड हो रही है। आप जो है टू और थ्री के अलावा और नंबर पे भी चेक कर सकते हैं। associative लॉ का फिर मकसद ये कि आप जो है जस्ट ब्रैकेट चेंज कर दें, आर्डर आपने वही सेम रखना है, फिर आप रिजल्ट देख ले दोनों का अगर सेम आ रहा है तो इसका मकसद ये है कि इसमें associative लॉ, अ, जो है वो सेटिस्फाइड हो रही है। आइडेंटिटी एलिमेंट एडिशन के लिहाज से हमारे पास ज़ीरो है, सेट में हम देख रहे हैं कि हमारे पास ज़ीरो जो है वो है, लिहाजा इसमें आइडेंटिटी एलिमेंट भी मौजूद है। उसके बाद इनवर्स एलिमेंट को अगर हम देख लें, हर एलिमेंट का माइनस वाला एलिमेंट या माइनस एलिमेंट का हर जो है प्लस वाला एलिमेंट जो है इसका इनवर्स एलिमेंट। अब हम आते हैं group की तरफ। group को हम कैसे डिफाइन कर देते हैं। हमारे पास डिफिनेशन की तरफ हम आते हैं। Let G be a non empty set and G asterisk be a binary operation in G. जैसे Z हमारे पास यहाँ पे था नॉन एम्प्टी सेट प्लस जो था यहाँ पे बाइनरी operation था, then G comma asterisk is called group, a group if, if first condition इसका क्या है? फर्स्ट कंडीशन है हमारे पास कि हम इसके दो एलिमेंट्स अगर उठाएं इस group के, इस नॉन एम्प्टी सेट के अगर हम दो एलिमेंट उठाएं, जैसे यहाँ पे हमने दो एलिमेंट उठाए थे, उस पे अगर हम ये बाइनरी operation अप्लाई कर दें, यहाँ पे हम ये जर्नल जो साइन है स्टेरिक का ये ले रहे हैं, इधर हम जो है प्लस ले रहे थे, तो यहाँ पे हम वो एक जर्नल, अ, जो है, अ, साइन हम ले रहे हैं। अगर ये भी जी में से आ जाए, उसके बाद इसको हम क्या कहते हैं, closure प्रॉपर्टी। सॉरी ये मैंने नहीं लिखी, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ C L, A comma B belonging to G, then A asterisk B also belonging to G. Second property इसकी है associative प्रॉपर्टी या associative लॉ। इसमें फिर क्या है, अगर हम इसके तीन एलिमेंट्स उठाएं इसी, अ, सेट में से और हम इन तीनों को अगर चेक कर दें, आर्डर सेम लिख लें, सेम ऑर्डर में जस्ट इसका ब्रैकेट चेंज कर दें, अगर ये इनके दोनों साइड इक्वल आते हैं तो इट्स मीन दैट इसमें associative लॉ जो है वो, अ, सेटिस्फाइड हो रही है। उसके बाद थर्ड प्रॉपर्टी है, थर्ड प्रॉपर्टी हमारे पास है आइडेंटिटी एलिमेंट, यानी, अ, for all A belonging to G there exist A belonging to G such that A asterisk E is equal to E asterisk A is equal to E। यानी यहाँ पे हम, हम जो है एडिशन के लिहाज से ज़ीरो ले रहे थे, यहाँ पे हम एक जर्नल जो है वो नंबर ले रहे हैं E, सच दैट जब हम, अ, इस पे बाइनरी operation अप्लाई कर देंगे ए और ई के दरमियान तो हमारे पास रिजल्ट अगेन ए आ जाए। फोर्थ प्रॉपर्टी इसकी है इनवर्स एलिमेंट।
For all a belonging to G there exist a dash in G such that a asterisk a dash equal to identity element. अगर कोई सेट हो नॉन एम्प्टी सेट और इसमें ये स्टेरिक हमारे पास बाइनरी operation हो तो इसको हम क्या कहेंगे, जी व स्टेरिक को group कहेंगे। अगर ये closure law, associative law, identity element और इनवर्स एलिमेंट, ये इन चारों को अगर ये सेटिस्फाइड कर रहा हो तो हम इसको क्या कहेंगे, तो हम इसको group कहेंगे। ये हमारे पास क्या है, group कहलाएगा। तो यहाँ पे इस एग्जांपल में ये Z एडिशन के लिहाज से क्या है, group है। ये इन चार प्रॉपर्टीज़ को सेटिस्फाइड कर रहा है। पांचवी को फिलहाल हम स्किप कर रहे हैं, फिलहाल हम जस्ट group की तरफ आ रहे हैं। तो अगर कोई सेट इन चार प्रॉपर्टीज़ को इस बाइनरी operation के लिहाज से अगर सेटिस्फाइड करे तो हम इस सेट को क्या कहते हैं, group कहते हैं। अच्छा, ये एक जनरल हम लोग जो है ऑपरेटर ले रहे हैं बजाय प्लस के और मल्टीप्लिकेशन के, तो हम एक जनरल वो ले रहे हैं। उसके साथ साथ आइडेंटिटी एलिमेंट भी हम एक जनरल आइडेंटिटी एलिमेंट ले रहे हैं बजाय ज़ीरो वन के ना, ये ई जो है हम ले रहे हैं। आ, उसके बाद फिर हमारे पास है, ये तो group का डिफिनेशन था। उसके बाद हमारे पास है अबेलियन group, ये group है अबेलियन, अबेलियन group या फिर या इसको आप कम्यूटेटिव group भी कह सकते हैं। ये दोनों जो है अबेलियन group या कम्यूटेटिव group, उसमें जो है G non empty set asterisk जो है वो बाइनरी operation है इन जी, इसको हम क्या कहेंगे, अबेलियन group या कम्यूटेटिव group कहेंगे, अबेलियन group या कम्यूटेटिव group कहेंगे। अगर closure लॉ इसमें सेटिस्फाइड हो, associative लॉ इसमें सेटिस्फाइड हो, आइडेंटिटी एलिमेंट इसमें हो, इनवर्स एलिमेंट इसमें हो, और एक पांचवी प्रॉपर्टी है कम्यूटेटिव लॉ, कम्यूटेटिव लॉ भी अगर इसमें सेटिस्फाइड हो जाए, यानी ए, ए व बी अगर जी में से बिलोंग कर रहे हैं, A asterisk B will be equal to B asterisk A, अगर ये भी इसमें सेटिस्फाइड हो तो हम क्या कहेंगे, इस सेट को, इसको हम क्या कहेंगे, इस जी को स्टेरिक के लिहाज से अबेलियन group कहेंगे। अगर ये पांच प्रॉपर्टी इसमें सेटिस्फाइड हो, पहली हमारे पास है closure लॉ, closure ला, दो एलिमेंट्स हम उठाएंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, इसके दरमियान ये बाइनरी operation का प्रोसेस करेंगे, हमारे पास रिजल्ट अगेन जी में से आ जाए। फिर associative है, आइडेंटिटी एलिमेंट वाली है और इन्वर्स एलिमेंट है, लास्ट में कम्यूटेटिव लॉ। तो इस सेट को अगर हम देख लें, Z जो है वो एडिशन के लिहाज से हमारे पास क्या है, अबिलियन group है। Z एडिशन के लिहाज से इज़ अबिलियन group, या इसको हम कम्यूटेटिव group भी कह, कह सकते हैं। आ, उसके बाद है आइडेम्पोटेंट एलिमेंट। आइडेम्पोटेंट एलिमेंट ऐसा एलिमेंट है group में जिसको अगर हम देख लें, आ, मैं ए ले लेता हूँ जी का, यानी जिसका स्क्वायर हमारे पास अगेन ए आ जाए उसको हम क्या कहते हैं, आइडेम्पोटेंट एलिमेंट। अगर हम जेड में देख लें, one zero minus one so on, अब इसमें अगर हम वन उठा लें, वन का स्क्वायर जो है वो वन की इक्वल है, तो आइडेंटिटी एलिमेंट मल्टीप्लिकेशन के लिहाज से तो वन है ना, हमें पता है कि आइडेंटिटी एलिमेंट मल्टीप्लिकेशन के लिहाज से वन है, तो वन का स्क्वायर जो है वो वन है, तो ओनली आइडेंटिटी एलिमेंट जो है वो group में आइडेम्पोटेंट एलिमेंट होगा। इसके आगे एक थ्योरम भी है जो कि आप जो है ख़ुद आसानी के साथ प्रूव कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो मैं यहाँ पे भी प्रूव कर सकता हूँ। वो ये थ्योरम ये है कि अगर group में जो आइडेम्पोटेंट एलिमेंट होगा वो हमारे पास क्या होगा, आइडेंटिटी एलिमेंट होगा। उसके लिए हम क्या करेंगे, दोनों साइडों का ए इनवर्स लेंगे, क्योंकि ये group है ये सेट, तो लिहाजा इसमें इन्वर्स भी एग्जिस्ट करेगा, हम आसानी के साथ इसमें इन्वर्स ले सकते हैं। तो ए इंटू ए इन्वर्स हमारे पास आइडेंटिटी एलिमेंट आ जाएगा। अच्छा, ये ए का स्क्वायर है, इसको मैं ए इंटू ए लिख सकता हूँ, ये भी आइडेंटिटी आ जाएगा, A into identity, A into identity, ये हमारे पास अगेन ए आएगा, यानी ए का रिजल्ट हमारे पास आइडेंटिटी एलिमेंट आ जाएगा। ये उसी थ्योरम का प्रूफ है। तो आइडेम्पोटेंट एलिमेंट ऐसा एलिमेंट है जो कि अपने स्क्वायर के इक्वल होता है, यानी ए का square is equal to A, then A is called idempotent element. तो group में हमेशा आइडेंटिटी एलिमेंट जो है वो आइडेम्पोटेंट एलिमेंट। यहाँ पे मैंने एग्जांपल भी दी है, जेड है, इसमें identity element with respect to multiplication हमारे पास वन है, तो वन का स्क्वायर ही वन है। उसके बाद कुछ एग्जांपल जो थोड़े से मुश्किल एग्जांपल है वो मैंने वो मैं इंशाल्लाह सॉल्व करूँगा। पहला एग्जांपल हमारे पास है G is equal to one omega omega का स्क्वायर। इसकी जो है हमें पता है ओमेगा का क्यूब हमारे पास वन है, ये क्यूब रूट्स ऑफ यूनिटी है। इसको मैं एक टेबल की फॉर्म में लिख लेता हूँ, वन ओमेगा इंटू ओमेगा का स्क्वायर, नीचे भी वन ओमेगा ओमेगा का स्क्वायर।
यहाँ पे इसको वन के साथ मैं मल्टीप्लाई करता हूँ, वन आएगा, ओमेगा के साथ ओमेगा, ओमेगा स्क्वायर के साथ ओमेगा का स्क्वायर आ जाएगा। ओमेगा को वन के साथ ओमेगा, ओमेगा को ओमेगा के साथ ओमेगा का स्क्वायर, ओमेगा को ओमेगा स्क्वायर के साथ ये ओमेगा का क्यूब आ जाएगा। ओमेगा का क्यूब हमें पता है वन है, ओमेगा का स्क्वायर इंटू वन हमारे पास ओमेगा का स्क्वायर ये आ जाएगा, ओमेगा का क्यूब हमारे पास वन है, ओमेगा का स्क्वायर इंटू ओमेगा का स्क्वायर ओमेगा की फोर, ओमेगा की फोर मैं ये लिख सकता हूँ ओमेगा का क्यूब इंटू ओमेगा, ओमेगा का क्यूब जो है वो हमें पता है ओमेगा का क्यूब हमारे पास वन है, वन इंटू ओमेगा हमारे पास ओमेगा आ जाएगा, यानी ओमेगा की फोर हमारे पास जो है वो ओमेगा ही आ जाएगा। अब इसकी अगर हम closure लॉ देख लें, इसके दो एलिमेंट्स आप उठा लें, मैं ओमेगा इंटू ओमेगा का स्क्वायर उठा लेता हूँ, ओमेगा इंटू ओमेगा का square is equal to omega का क्यूब, वो वन है, वन बिलोंगिंग टू जी, यानी वन जो है वो जी से। इसका रिजल्ट भी हमारे पास closure प्रॉपर्टी का, closure लॉ का मकसद यही है कि आप इस सेट के दो एलिमेंट्स उठाएं, इसके दरमियान जो आपको बाइनरी ऑपरेटर दिया हुआ है, जो आपको बाइनरी operation दिया हुआ है, उस वो आप अप्लाई कर दें, रिजल्ट अगर इसी सेट में से आ जाए तो ये क्लोज्ड है। associative लॉ भी इसी तरह इसमें सेटिस्फाइड होगी, associative लॉ, यानी इसमें हम तीन एलिमेंट उठाएंगे, वन ओमेगा ओमेगा का square, one into omega omega का square is equal to one omega, उसमें हम सिर्फ ब्रैकेट चेंज करेंगे, ऑर्डर वही आएगा, ओमेगा इंटू ओमेगा का स्क्वायर ओमेगा का क्यूब आएगा, और ये आ जाएगा वन इंटू ओमेगा ओमेगा आएगा, ओमेगा का स्क्वायर, ये आएगा ओमेगा का cube one, one into one हमारे पास वन आएगा, ये ओमेगा का स्क्वायर और ये ओमेगा ओमेगा का क्यूब ओमेगा का क्यूब भी वन आ जाएगा। उसके बाद हम आते हैं आइडेंटिटी एलिमेंट की तरफ। आइडेंटिटी एलिमेंट जो है इसमें वन है जो कि हमारे पास मौजूद है, one belonging to G such that one into omega omega one into omega का स्क्वायर इक्वल टू ओमेगा का स्क्वायर। चाहे आप इसको इस साइड से मल्टीप्लाई कर दें या इसको इस साइड से मल्टीप्लाई कर दें, रिजल्ट आपके पास वापस वही ओमेगा आएगा और इसमें ओमेगा का स्क्वायर आएगा, यानी वन आइडेंटिटी एलिमेंट भी इसमें मौजूद है। उसके बाद इन्वर्स एलिमेंट के अगर हम देख लें, इन्वर्स एलिमेंट का मकसद ये है कि जहाँ पे आइडेंटिटी आए, दो एलिमेंट को आप मल्टीप्लाई कर दें, रिजल्ट आइडेंटिटी आ जाए। ओमेगा का, ओमेगा को अगर आप ओमेगा की स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास आइडेंटिटी आ रहा है, यानी ओमेगा का इन्वर्स एलिमेंट जो है ओमेगा का स्क्वायर है जो कि इस सेट में मौजूद है। ओमेगा का इनवर्स एलिमेंट ओमेगा का स्क्वायर है। फिर ओमेगा का स्क्वायर किस चीज़ पे आइडेंटिटी आ रहा है? ओमेगा का स्क्वायर ओमेगा पे हमारे पास आइडेंटिटी आ रहा है, तो ओमेगा का स्क्वायर का इनवर्स एलिमेंट आपके पास आएगा ओमेगा, वो भी इसमें मौजूद है, तो लिहाजा इनवर्स एलिमेंट भी एग्जिस्ट हुआ। तो ये चारों चार प्रॉपर्टीज़ हमारे पास group की सेटिस्फाइड हो, हो गई, लिहाजा ये set with respect to multiplication is a group. उसके बाद एग्जांपल है C four one minus one iota व माइनस आयोटा, इसको हम चेक करते हैं। पहले हम इसकी closure प्रॉपर्टी से, closure लॉ से शुरू कर देते हैं। वन व माइनस वन आप उठाएं सी फोर में से, दोनों को आप मल्टीप्लाई कर दें, माइनस वन आ जाएगा जो कि सी फोर में belonging, which belong to C four minus one, यानी इसका जो रिजल्ट है वो इसके इसमें बिलोंग कर रहा है। फिर हम इस इन दोनों को उठा लेते हैं, आयोटा व minus iota belonging to C four, दोनों को आप मल्टीप्लाई कर दें। ये मल्टीप्लिकेशन के लिहाज से हम चेक कर रहे हैं कि आया सी फोर जो है वो group है कि नहीं है। ये आ जाएगा आयोटा का स्क्वायर, आयोटा का स्क्वायर हमें पता है माइनस वन की इक्वल है, माइनस इंटू माइनस वन ये आ जाएगा प्लस वन, प्लस वन जो है वो सी फोर के सी फोर में बिलोंग कर रहा है। तो ये माइनस आयोटा व आयोटा का प्रोडक्ट भी हमारे पास इसके अंदर आ रहा है। उसके बाद associative लॉ की तरफ हम आते हैं, यानी ये बाकी एलिमेंट पे भी आप चेक कर दें, चाहे इन दो पे चेक कर दें, इन पे चेक कर दें, या इसको इसके साथ, वन को वन के साथ, माइनस वन को माइनस वन के साथ, इनको आप इट सेल्फ कर दें या इनको एक दूसरे के साथ मल्टीप्लाई कर दें, रिजल्ट आपके पास अगेन इसी सेट के अंदर में से ही आएगा। associative लॉ, उसमें अगर आप तीन एलिमेंट्स उठाएं, वन आयोटा व माइनस आयोटा, आप ये तीन भी उठा सकते हैं, मसला नहीं है। One into iota into minus iota is equal to one into iota into minus iota, iota into minus iota, iota का स्क्वायर, आयोटा का स्क्वायर माइनस आयोटा का square is equal to iota into minus iota, ये आ जाएगा आयोटा का square is minus one, minus into minus plus one into one is equal to iota into iota, iota का square with minus one, with minus sorry iota का स्क्वायर इज माइनस वन और ये one into one one minus one into minus plus यानी one is equal to one आ जाएगा। उसके बाद आइडेंटिटी एलिमेंट है, आइडेंटिटी एलिमेंट इसमें जो है वन है, जो कि हमारे पास मौजूद है। वन को आप सी फोर के तमाम एलिमेंट्स में से, तमाम एलिमेंट्स के साथ मल्टीप्लाई कर दें, one into minus one minus one आएगा, या माइनस वन को वन के साथ कर दें, फिर वन को आप आयोटा के साथ मल्टीप्लाई कर दें आयोटा आ जाएगा, या आयोटा को आप वन के साथ कर दें, बाकी के साथ भी आप कर दें, आपके पास यही रिज़ल्ट आएगा। यानी आयोटा को अगर आप वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे आयोटा आएगा, माइनस आयोटा को आप वन के साथ कर दें माइनस आयोटा आएगा। तो वन हमारे पास क्या है, आइडेंटिटी एलिमेंट, आइडेंटिटी एलिमेंट भी इसमें आ गया। उसके बाद हम आते हैं इनवर्स एलिमेंट की तरफ। इनवर्स एलिमेंट जो है ऐसा एलिमेंट है, आ, अब ए का ऐसा एलिमेंट इनवर्स एलिमेंट कहलाएगा जिसको हम इसके साथ मल्टीप्लाई कर दें, रिजल्ट हमारे पास वन आ जाए। अब वन का ये तो है हमारे पास आइडेंटिटी एलिमेंट, माइनस वन को अगर हम क्या कर दें, माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई कर दें, आपके पास प्लस वन आ जाएगा। तो माइनस वन का इनवर्स एलिमेंट क्या है, माइनस वन है, वो इसमें मौजूद है। आयोटा को किस चीज़ के साथ मैं मल्टीप्लाई कर दूं, आयोटा को अगर मैं माइनस आयोटा के साथ मल्टीप्लाई कर दूं तो ये आ जाएगा माइनस आयोटा का स्क्वायर, माइनस आयोटा का square is minus one equal to plus one. तो आयोटा का इनवर्स एलिमेंट माइनस आयोटा है, माइनस आयोटा का इसी तरह प्लस आयोटा आएगा। माइनस आयोटा के साथ मैं क्या मल्टीप्लाई कर दूं, रिजल्ट वन आ जाए हमारे पास। तो माइनस आयोटा का आयोटा है, आयोटा का माइनस आयोटा है जो कि इस सेट के अंदर मौजूद है, तो इनवर्स एलिमेंट भी इसमें आ गया। लिहाजा सी फोर जो है वो मल्टीप्लिकेशन के लिहाज से हमारे पास group है। उसके बाद ये एग्जांपल है plus minus one plus minus I plus minus J plus minus K. ये भी हमने मल्टीप्लिकेशन के लिहाज से देखना है कि ये group है कि नहीं है। आई का स्क्वायर जे का स्क्वायर के का square is equal to minus one. और इसी तरह अगर हम इसका क्रॉस प्रोडक्ट अगर आपने पढ़ा हो आई जे के, उसमें आई जे जो है वो हमारे पास क्या आता था, आई जे आई जे हमारे पास के की इक्वल था, फिर जे के जे के हमारे पास आई की इक्वल आएगा ना। अगर आप इस इस डायरेक्शन में मूव करेंगे, यानी आप अगर एंटी क्लॉकवाइज मूव करेंगे, और के आई हमारे पास जे आता था। अगर हम इसकी डायरेक्शन चेंज कर दें, जे आई कर दें, जे आई हमारे पास माइनस के आता था, के जे हमारे पास माइनस आई और आई के हमारे पास माइनस जे आता था। अब हम पहले इसकी closure प्रॉपर्टी चेक करते हैं, closure लॉ चेक करते हैं। दो एलिमेंट आप उठाएं, चाहे आप जो भी उठाएं, मैं मसलन उठाता हूँ I comma K belonging to G, फिर मैं क्या करता हूँ, दोनों को मल्टीप्लाई कर देता हूँ आई के। अब आई के का रिज़ल्ट हमारे पास क्या है, यहाँ से हमने निकाला है माइनस जे है। अब माइनस जे इस सेट के अंदर है, हाँ है, प्लस जे भी है, माइनस जे भी है। आप और की भी चेक कर सकते हैं।
यानी closure लॉ जो है वो सेटिस्फाइड है, क्योंकि बाकी की जो है वो आप चेक कर दें, आपके पास रिजल्ट इसी सेट के अंदर में से ही आएगा। उसके बाद है associative लॉ। तीन एलिमेंट आप उठाएं, I J K, say that belonging to G, I into J into K is equal to I J into K. अब जे के हमारे पास किस चीज़ की इक्वल है, जे के यहाँ से हमने निकाला है, J K is equal to I और आई जे। आई जे जो है वो हमारे पास के की इक्वल है, के इंटू के आ जाएगा। अब के आई इंटू आई, आई का स्क्वायर, के इंटू के, के का स्क्वायर, आई का स्क्वायर भी माइनस वन है, के का स्क्वायर भी माइनस वन है। बाकी एलिमेंट्स भी, भी अगर आप चेक करना चाहें तो आप कर सकते हैं, आपके पास दोनों साइड एक जैसे आ जाएंगे। उसके बाद हमारे पास है आइडेंटिटी एलिमेंट। आइडेंटिटी एलिमेंट जो है वन है, वो इसमें मौजूद है, वन बिलोंगिंग टू जी, जिसको आप किसी भी नंबर के साथ मल्टीप्लाई कर दें आपके पास वही रिजल्ट आ जाए। लास्ट जो है वो हमारे पास है inverse element. Inverse element, inverse element एक ऐसा एलिमेंट है जिसको आप इनके, अ, दो एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई कर दें, आपके पास रिजल्ट क्या आ जाए, वन आ जाए। अब के का जो है वो क्या है, जे का क्या है, आई का क्या है। के का हमारे पास है माइनस के, के को अगर आप माइनस के के साथ मल्टीप्लाई कर दें तो ये आ जाएगा, माइनस को हम बाहर निकालेंगे, के इंटू के, के का स्क्वायर आ जाएगा। के का स्क्वायर हमें पता है किस चीज़ की इक्वल है, माइनस वन की इक्वल है, minus one, minus into minus plus one आ जाएगा। इसी तरह आई का माइनस आई है, जे का माइनस जे है, और इसी तरह माइनस जे का हमारे पास जे है, के का माइनस के, माइनस के का के है, क्योंकि अगर हम देख लें तो हमारे पास इन दोनों का प्रोडक्ट जो है वो प्लस वन आ रहा है, तो ये इसके इन्वर्स एलिमेंट आ गए। और ये कम्यूटेटिव नहीं है क्योंकि आई जे जो है, आई जे अगर हम देख लें, आई जे हमारे पास क्या है, आई जे की वैल्यू के है, जे आई अगर हम निकालें, J I is equal to वो माइनस के आ जाएगा, तो आई जे और जे आई जो है आपस में एक जैसे नहीं है, लिहाजा ये group कम्यूटेटिव नहीं है। group है, कम्यूटेटिव group नहीं है। इन्वर्स एलिमेंट भी इसके अंदर है, आइडेंटिटी एलिमेंट भी है, associative लॉ भी ये सेटिस्फाइड कर रहा है और closure लॉ भी ये सेटिस्फाइड कर रहा है, लिहाजा ये जी हमारे पास क्या है, group है।
उसके बाद exercise 2.1 है। पहला क्वेश्चन है इसका, which of the following sets are group and why. Group है जो नीचे हमने सेट्स दिए हुए हैं, अगर group है तो क्यों group है। पहला हमारे पास है set of all positive rational numbers. Rational numbers तो आप लोगों को पता है कि इसको हम क्यू से ज़ाहिर करते हैं, पी अपान क्यू की फॉर्म में अगर हम लिख सकते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, रैशनल नंबर, जिसमें क्यू ज़ीरो नहीं है, पी व क्यू हमारे पास इंटीजर्स है। रैशनल नंबर के दो हिस्से हैं, एक इसका फ्रिक्शनल वाला फॉर्म है यानी one upon two, three upon four, minus seven upon nine, और एक इसका ये इंटीजर वाला हिस्सा है one two three minus one minus two, ये भी इसमें आ रहा है क्योंकि वन को मैं वन अपान वन, टू को मैं टू अपान वन, थ्री को मैं थ्री अपान वन लिख सकता हूँ। अब इसने हमें दिया क्या है, पॉजिटिव रैशनल नंबर्स, यानी स्टार्टेड फ्रॉम पॉजिटिव ज़ीरो से उस तरफ है। तो अगर हम देख लें इसमें इंटीजर्स भी आ रहे हैं यानी वन भी इसमें शामिल है और फ्रैक्शन वाले भी आ रहे हैं। अगर टू फॉर एग्जांपल हम लेते हैं तो इसमें वन अपान टू भी होगा। रैशनल नंबर हमारे पास कौन से हैं, पॉजिटिव है। अब हम क्या करते हैं, पहले इसकी closure प्रॉपर्टी चेक करते हैं। दो रैशनल नंबर हम उठा लेते हैं ए व बी। आप पॉजिटिव साइड वाले दो रैशनल नंबर आप उठाएं, उनको मल्टीप्लाई कर दें, अगेन हमारे पास इसका रिजल्ट जो है वो पॉजिटिव रैशनल नंबर आएगा। मसलन मैं उठाता हूँ सात, नौ अपान फोर, नाइन अपान फाइव, दोनों को आप मल्टीप्लाई कर दें, आपके पास जो रिज़ल्ट आएगा वो आगे रैशनल नंबर के सेट में से आएगा और पॉजिटिव रैशनल नंबर होगा। तो ये ए व बी मैं उठाता हूँ rational number, positive rational number, इनको मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ, हमारे पास जो रिज़ल्ट आएगा वो अगेन इसी पॉजिटिव रैशनल नंबर में से होगा। फिर उसके बाद associative लॉ है, associative लॉ, इसमें मैं तीन पॉजिटिव रैशनल नंबर्स उठाता हूँ, A into B into C will be equal to A B into C. ये हमें पता है कि रैशनल नंबर में ये सेटिस्फाइड होती है, तो पॉजिटिव रैशनल नंबर में भी ये सेटिस्फाइड होगी। फिर उसके बाद है आइडेंटिटी एलिमेंट। वन जो है, वन भी हमारे पास रैशनल नंबर है और ये पॉजिटिव रैशनल नंबर है, तो लिहाजा वन जो है वो इसमें मौजूद है rational number, positive rational number में। वन को अगर मैं किसी भी नंबर के साथ मल्टीप्लाई कर दूं, रिज़ल्ट हमारे पास अगेन वही आ जाएगा, यानी ए के साथ मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं तो हमारे पास रिज़ल्ट अगेन वही ए आ जाएगा। उसके बाद इन्वर्स एलिमेंट है, इनवर्स एलिमेंट भी इसमें एग्जिस्ट करता है। मसलन अगर टू को अगर हम देख लें, टू के लिए हमारे पास वन अपॉन टू भी एक पॉजिटिव रेशनल नंबर है, वो इसमें एग्जिस्ट होगा। सेवन अपान फोर के फाइव के लिए फाइव अपान सेवन एग्जिस्ट होगा, दोनों पॉजिटिव रेशनल नंबर है। तो इसमें ए के लिए ए डैश जो है वो एग्जिस्ट कर रहा है, एग्जिस्ट होगा such that a into a dash is equal to one या a dash into a is equal to one. यानी ये group के चारों कंडीशंस जो है वो सेटिस्फाइड कर रहा है, इसलिए y की जगह पे, इसलिए ये हमारे पास क्या है, group है, इसलिए हम इसको group कहेंगे। उसके बाद सेकंड पार्ट है वो आपने खुद करना है, बिल्कुल सिंपल और आसान है। Z एब्सोल्यूट वैल्यू हमारे पास वन है, वो आपका होमवर्क है। उसके बाद ये थर्ड और फोर्थ पार्ट मैं आपको करवा देता हूँ। उसके बाद थर्ड पार्ट है the set of Z of all integers, जिसमें बाइनरी रिलेशन जो है वो हमारे पास नॉट है। uh, इस तरह है कि a not b is equal to a minus b, a व बी हमारे पास z है। यानी अगर हम इसको इन दो नंबर्स के दरमियान अप्लाई कर दें, इसका असल मकसद क्या है? इसका असल मकसद ये है कि a माइनस बी आपके पास इसका रिजल्ट आ जाए। अब हम क्या करते हैं, इसको देखते हैं कि क्या आया ये group है कि नहीं है। सॉल्यूशन, पहले हम closure लॉ की तरफ हम आते हैं। इसके दो एलिमेंट्स मैं उठा लेता हूँ, ए व बी बिलोंगिंग टू जी। तो अब a not b is equal to a minus b, जो कि जी से बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है। आप सी डी उठा लें, उसमें से भी आप इसी तरह अप्लाई कर दें, आपके पास जी के अंदर में से इसका आंसर आएगा। उसके बाद associative law, A B C मैं उठा लेता हूँ जेड में से, A not B not C आपस में अगर एक जैसे हुए तो इसका मतलब ये है कि associative लॉ वैलिड है, अदरवाइज नहीं है। A not B not C हमारे पास बी माइनस सी आ जाएगा, ए नॉट बी हमारे पास ए माइनस बी आ जाएगा नॉट सी। अब ये भी मैं अप्लाई कर लेता हूँ बी माइनस सी, और ये आ जाएगा a minus b minus c. अब ए ये माइनस जब मैं अप्लाई करूँगा ये आ जाएगा a minus b minus into minus plus c आ जाएगा, जो कि इक्वल नहीं है a minus b minus c के। तो associative लॉ जो है इसमें नॉट वैलिड है, होल्ड नहीं करती, लिहाजा ये जो सेट है थर्ड वन जो हमें दिया हुआ है इज नॉट group.
ये हमारे पास group नहीं है। उसके बाद हमारे पास है the set of all irrational number, ये आई थिंक मैं चेक करता हूँ, irrational number, the set of all irrational numbers under multiplication. Irrational numbers अगर मैं uh, उठाऊँ टू का स्क्वायर रूट, ये भी हमारे पास एक इरेशनल नंबर है। अब closure लॉ अगर हम इस पे लगा दें, टू का स्क्वायर रूट, टू का स्क्वायर रूट, ये दो इस सेट के एलिमेंट्स हैं, दोनों को अगर आप मल्टीप्लाई कर दें आपके पास क्या आ जाएगा, जस्ट टू, जो कि इस सेट से बिलोंग नहीं करता। तो इसमें closure लॉ वैलिड नहीं है, नॉट होल्ड, तमाम एलिमेंट्स के लिए ये होल्ड नहीं है, लिहाजा ये सेट जो है हमारे पास group नहीं है। थैंक यू फॉर वाचिंग। अगर आप न्यू हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आज के लेक्चर में आपको कोई समझ सम, कोई चीज़ जो है वो समझ नहीं आया तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कर दें। Thank you.